कहानी की स्टार्टिंग में देखते हैं पिंसी को, जिसकी एंगेजमेंट हो रही होती है वैंग के साथ, लेकिन तभी वहाँ पे सोफिया आ जाती है और कहने लगती है कि तुम प्रेग्नेंट हो, क्या तुमने ये गुड न्यूज़ सबको नहीं बताई है? वैंग की मॉम कहती है कि क्या ये बात सच है? प्रिंसी कहती है हाँ ये बात सच है, लेकिन वैंग इस चीज़ को एक्सेप्ट करने से मना करता है। बोलना शुरू कर देती है सोफी की ये बेबी असल में वैंग का है ही नहीं, ये तो एक नंबर की कमीनी लड़की है। ये बात सुन के यहाँ पे रोना स्टार्ट कर देती है प्रिंसी और कहती है ये झूठ है, मैं एक महीने पहले होटल रूम में वैंग के साथ थी, लेकिन वैंग यहाँ पे कुछ बोलता ही नहीं है। उसके अगले मोमेंट में हमें हॉस्पिटल में दिखाया जाता है जहाँ पे वैंग ज़बरदस्ती ऑपरेशन करवा रहा होता है प्रिंसी का। वो उससे कहता है कि मैं तुम्हें एक और चांस दूंगा, बस तुम इस बच्चे को गिरा दो। लेकिन प्रिंसी मना करती है और कहती है कि ये तुम्हारा ही बेबी है। उसे कह देता है वैंग कि तुम झूठ बोल रही हो, मैं तुम्हें एक और मौका दे दूंगा क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, पर तुम्हें इस बच्चे को गिराना होगा। प्रिंसी इस चीज़ के बिल्कुल अगेंस्ट होती है, वो उसे प्यार से समझाने की कोशिश करती है, बट बीच में आग लगाने सोफी आ जाती है और कहती है कि तुम इसे एक और मौका कैसे दे सकते हो, ये लड़की तुम्हें चीट कर रही है। बट सोफी की बात नहीं सुनता है यहाँ पे वैंग और डॉक्टर्स को ऑपरेशन करने के लिए कहता है प्रिंसी का। उसके कुछ समय बाद जब वो रूम में आता है तो उसके होश उठ जाते हैं। फिर डायरेक्टली हमें पूरे सात साल का लीव दिखाया जाता है। उसके बाद हम प्रिंसी को देखते हैं ट्विंस बच्चों के साथ, जिसमें एक बेबी बॉय और एक बेबी गर्ल होता है। वो लोग अपनी कंट्री में सात साल बाद वापस आए हुए होते हैं, जिस वजह से बच्चे बहुत खुश होते हैं। वहीं पर हमें यानचेंग को भी दिखाया जाता है। देखते हैं प्रिंसी की बेटी को, जो कि एकदम से यानचेंग की कार के सामने आ जाती है। यानचेंग उसे प्यार से बात करता है। ये देखकर उसका गार्ड खुद सोचता है कि बॉस किसी बच्चे से इतने प्यार से कैसे बात कर सकते हैं, ये तो हमेशा गुस्से में रहते हैं। तभी वहाँ पे प्रिंसी का बेटा आ जाता है और वो कहता है सॉरी अंकल, मेरी सिस्टर आपकी कार के सामने आ गई है। लेकिन प्रिंसी की बेटी अपने भाई से कहती है ये अंकल कितने हैंडसम है ना, बिल्कुल आपके जैसे दिखते हैं। लेकिन प्रिंसी का बेटा अपनी सिस्टर को लेकर वहाँ से चला जाता है। येन चेंग की नज़र प्रिंसी पे पड़ती है तो उसे कुछ धुंधली धुंधली यादें याद आती है, जिनसे कि वो परेशान हो जाता है काफ़ी ज़्यादा। प्रिंसी यहाँ पे अपने फ्रेंड को थैंक्स कहती है क्योंकि लास्ट टाइम उसने ही उसकी मदद की थी। यहाँ पे उसका फ्रेंड कहता है कि तुम्हारा फियांसे तुम्हें अभी भी ढूंढता रहता है, उससे विश्वास नहीं है कि तुम मर चुकी हो। लेकिन प्रिंसी कह देती है कि मैं अब बहुत आगे बढ़ चुकी हूँ, मैं वापस इसलिए आई हूँ ताकि अपने बच्चों के फादर के बारे में पता लगा सकूँ। वो यहाँ पे अपनी फ्रेंड से कहती है कि मैं सोच रही हूँ सोफी की कंपनी को ज्वाइन करने का, क्योंकि लास्ट टाइम उसने मुझसे कहा था कि उसने ही मुझे उस होटल रूम में अननोन पर्सन के साथ भेजा था, इसलिए मैं सब कुछ पता लगाना चाहती हूँ। उसके बाद हमें दिखाया जाता है प्रिंसी को, जो कि अपना पूरी तरीके से गेटअप चेंज कर लेती है और सोफी की कंपनी में इंटरव्यू देने जाती है। लेकिन तभी वो टकरा जाती है येनचेंग से। येनचेंग तुरंत उसे संभाल लेता है, लेकिन ये कहकर नीचे गिरा देता है कि तुम पहले ही दिन मेरे साथ फ्लर्ट करने की कोशिश कर रही हो, और ऐसा कहकर वो वहाँ से चला जाता है। प्रिंसी उसे काफ़ी ज़्यादा रूड और घटिया पर्सन समझती है। उसके बाद वो जैसे तैसे करके अपना इंटरव्यू देने पहुँचती है, जहाँ पे जब सोफी उसे देखती है तो उसे डाउट होता है कि कहीं ये जिंदा तो नहीं है, ये तो प्रिंसी जैसी लग रही है। बट प्रिंसी यहाँ पे उसे थोड़ा पागल बनाने के लिए चकमा देने लगती है और कहती है कि मैं तो स्पेक्स लगा के ही रखती हूँ, क्योंकि मुझे बिना स्पेक्स के नज़र नहीं आता है, इसलिए वो अपने स्पेक्स नहीं हटाती है। सोफी सोचती है कि वो तो कब की मर चुकी है तो ये पिंसी नहीं हो सकती है। येनचेंग को उसका गार्ड आकर एक वीडियो दिखाता है जो कि होटल रूम का ही होता है, लेकिन उसमें लड़की का फेस क्लियर नहीं होता है। येनचेंग ये सब कुछ देखकर और चिढ़ जाता है और कहता है कि आज तक पता नहीं चला है कि उस दिन मेरे साथ उस रूम में कौन थी। सोफी यहाँ पे जॉब पर हायर कर लेती है पिंसी को, लेकिन तभी येनचेंग आ जाता है और कहने लगता है, इस जैसी अगली लड़की को हायर करने की क्या ज़रूरत है, मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई टैलेंट होगा। लेकिन पिंसी अपने टैलेंट के कारण उसे मजबूर कर देती है हायर करने के लिए। तो यहाँ पर येनचेन कहता है, अगर तुम इतने इंटेलिजेंट हो तो फिर तो तुम्हें मेरी सेक्रेटरी बनना चाहिए। सोफी सोचती है कि ये अगली है, येनचेन को कहाँ इम्प्रेस कर पाएगी, इसलिए यहाँ पे सोफी पिंसी को बना देती है सेक्रेटरी येनचेन की। येनचेन सारा काम पिंसी को करने के लिए देता है, साथ में अपने कपड़े उसके ऊपर निकाल के फेंक देता है। कहता है कि मेरी मीटिंग है तो मुझे रेडी करो, उसे टाई पहनाने के लिए कहता है। पिंसी ऐसा करने लगती है तो वो एकदम से उसके करीब आ जाती है। तभी वहाँ पे सोफी आ जाती है, उन दोनों को ऐसे देखती है तो जेलस फील करती है। वो यहाँ पे मैरिज करना चाहती है अब येनचेन से। सोफी यहाँ पे पिंसी को तंग करने के लिए उसे एक नया प्रोजेक्ट थमा देती है और एक ही दिन में रिपोर्ट तैयार करने के लिए कहती है। पिंसी घर जाती है तो अपने बच्चों से मिलती है। यहाँ पे उसके बच्चे कहने लगते हैं येनचेंग अंकल काफ़ी स्मार्ट है ना। पिंसी कहते हैं नहीं, वो तो ओल्ड पर्सन है, बिल्कुल भी स्मार्ट नहीं है। वो अपने बच्चों से पूछते हैं कि तुम्हें उसके बारे में कैसे पता है। उसके बच्चे कह देते हैं कि हमने उन्हें न्यूज़ में देखा था। उसके बाद जब नेक्स्ट डे सोफी यहाँ पे पिंसी को तंग करने के लिए उसे एक नया प्रोजेक्ट थमा देती है और एक ही दिन में रिपोर्ट तैयार करने के लिए कहती है। पिंसी घर जाती है तो अपने बच्चों से मिलती है। यहाँ पे उसके बच्चे कहने लगते हैं येनचेंग अंकल काफ़ी स्मार्ट है ना। पिंसी कहते हैं नहीं, वो तो ओल्ड पर्सन है, बिल्कुल भी स्मार्ट नहीं है। वो अपने बच्चों से पूछते हैं कि तुम्हें उसके बारे में कैसे पता है। उसके बच्चे कह देते हैं कि हमने उन्हें न्यूज़ में देखा था। ऑफिस में देखते हैं येनचेंग को, जो कि काफ़ी गुस्से में होता है क्योंकि उनके नए प्रोजेक्ट पे कोई रिपोर्ट तैयार नहीं हुई होती है। यहाँ पे सारा चीज़ का ब्लेम पिंसी पे डाल रही होती है सोफी, लेकिन तभी वहाँ पे पिंसी एक नई फाइल लेकर पहुंच जाती है और कहती है कि मेरे पास एक अच्छा आइडिया है। वो यहाँ पे कहने लगते हैं कि इस बार हमें एक एनिमेशन वाला वीडियो तैयार करना चाहिए जिसमें हम बच्चों का इस्तेमाल कर सकते हैं। सोफी को यह आइडिया पसंद नहीं आता है, लेकिन यहाँ पे येन चैन उसके आइडिया की तारीफ करता है और कहता है कि इस काम को पूरी तरीके से तुम ही हैंडल करोगी, इसलिए सभी लोग इस प्रोजेक्ट पे वर्क करना स्टार्ट कर देते हैं। वहाँ पे कुछ बच्चों को लाया जाता है एक्टिंग करवाने के लिए, इसमें कि एक बच्चा पिंसी का होता है, लेकिन दूसरी लड़की उसके साथ फाइट करने लगती है और ऐड करने से मना कर देती है। तो यहाँ पे उस बच्चे की जो मोम होती है वो पिंसी के बेटे को डांटने लगती है। पिंसी अपने बच्चे को बचाने आती है और कहती है कि बच्चों की फाइट तो होती ही रहती है, कुछ समय इन्हें दीजिए, ये लोग दोस्त बन जाएंगे। लेकिन वो आंटी कहने लगती है कि जब तक आपका बेटा मेरी बेटी से माफ़ी नहीं मांगेगा हम लोग ऐड का काम करना स्टार्ट नहीं करेंगे। यहाँ पे वो लोग उन्हें नीज पे बैठ के माफ़ी मांगने के लिए मजबूर करने लगते हैं। सोफी भी ऐसे ही कहती है। प्रिंसी से कहने लगती है कि शायद इसके डैड नहीं है ना, इसलिए आज तक इस बच्चे को किसी ने मैनर्स नहीं सिखाए हैं। ये बात वहाँ पे यानचेन सुन लेता है और उसे समझ में आता है कि पिंसी के तो बच्चे भी है।
लेकिन येन चैन सामने से आकर प्रिंसी के बेटे को अपनी गोदी में उठा लेता है और कहता है कि कौन कहता है कि इसका डैड नहीं है, आज से इस बच्चे का डैड मैं हूँ। वो यहाँ पे प्रिंसी के बच्चे को बहुत अच्छे से ट्रीट करता है। प्रिंसी का बेटा भी तुरंत उन्हें पहचान लेता है। सोफी को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। उसके बाद प्रिंसी अपने बच्चे को मिस्टर येन चैन की गोदी से उतार लेती है और कहती है कि ये सब कुछ गलतफहमी के कारण हुआ है, मैं माफ़ी मांगती हूँ, मैं आपको आज के नुकसान की भरपाई करने के लिए तैयार हूँ। यान चैन कहता है कि तुम्हें पता भी है कि आज का कितना नुकसान हुआ है मेरा, क्या तुम ये भरपाई कर पाओगी? हाँ, लेकिन तुम्हारे पास दो आइडिया है इस चीज़ को करने के लिए। यहाँ पे वो उससे कहने लगता है कि एक तो तुम अपने बेटे और बेटी से कहो कि वो लोग अब इस ऐड को शूट करेंगे और हमारी कंपनी के साथ एक साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट भी साइन करेंगे, और दूसरा काम तुम्हारा ये होगा कि अब तुम मेरे घर पे आकर भी मुझे सर्विस दोगी, उसके बाद ही तुम पूरे पंद्रह मिलियन का कर्जा उतार पाओगी। येनचेंग की ये बात सुन के पिंसी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। येनचेंग उससे जवाब मांगता है तो पिंसी कहती है कि मुझे कुछ समय चाहिए। येनचेंग यहाँ पे उसे एक दिन का समय देकर चला जाता है। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे पिंसी के दोनों बच्चे बहुत अच्छे से एक्टिंग करते हैं। जितना स्टाफ होता है वो उनकी एक्टिंग को देख के हैरान रह जाते हैं और उन बच्चों की काफ़ी तारीफ भी करते हैं। येनचेंग कहने लगता है पिंसी से, तुम्हें देख के लगता नहीं है कि ये तुम्हारे बच्चे होंगे, ये बच्चे बहुत स्मार्ट है, तो ये बच्चे तो बिल्कुल मेरे जैसे हुए, तुम्हें नहीं लगता है क्या ये? यहाँ पे पिंसी को उसकी ये बातें थोड़ी अजीब लगती है, इसलिए वो वॉशरूम का बहाना बना के वहाँ से चली जाती है। लेकिन जैसे ही वो बाहर आती है तो येन चेंग वहीं पे खड़ा रहता है और उससे कहता है, जो मैंने कहा था उसका जवाब क्या होने वाला है? पिंसी कहती है कि मुझे समझ नहीं आ रहा है कि आप क्या कह रहे हैं। येन चेंग तो उसे पकड़ ही लेता है और कहता है, मैं जानता हूँ कि तुमने ये गेटअप मेरे लिए ही लिया है ताकि मेरी नज़रें तुम पे ही जाए। पिंसी कहती है कि आपको कोई गलतफहमी हुई है। येन चेंग ज़बरदस्ती उसकी स्पेक्स हटा देता है और कहता है कि मुझे पता ही था कि तुम खूबसूरत हो, बस खुद से अगली बनने का दिखावा कर रही हो ताकि तुम मेरी अटेंशन पा सको। ऐसा कहकर वो उसके नज़दीक जाने लगता है। पिंसी कहती है कि आपको कोई गलतफहमी हुई है, मैंने ऐसा आपके लिए नहीं किया है। वो तुरंत अपने स्पेक्स पहन लेती है, वहाँ से जाने की कोशिश करती है, बट मिस्टर येनचेंग तो उसे जाने नहीं देते हैं, बल्कि उसे कई बार किस करने की ट्राई करते हैं, बट पिंसी उन्हें किस नहीं करने देती है। वहाँ से जाने लगती है तो उसका पैर ट्विस्ट हो जाता है जिससे कि वो गिर जाती है। मिस्टर येनचेन उसकी मदद करते हैं और कहते हैं कि सच में तुम इडियट हो। वो उसे अपनी बाहों में उठाकर अंदर ले जाने लगते हैं। सारा स्टाफ ये देखता है तो हैरान रह जाता है। साथ में उसके बच्चे भी कहते हैं कि मॉम आप अंकल की गोदी में क्या कर रही हैं? यहाँ पे पिंसी कहती है कि कुछ नहीं, बस मेरे पैर में चोट लगी थी। जैन यहाँ पे कहने लगता है कि तुम सभी को घर चलना चाहिए, इसलिए वो उन्हें वहाँ से लेकर जाने लगता है। सारा स्टाफ बातें बनाता है कि ये पूरी एक फैमिली लग रही थी ना, बॉस कितनी स्वीटली इन सभी से बात कर रहे थे। वहाँ पे आ जाती है सोफी और ये सब कुछ सुनती है तो बहुत ज़्यादा जेलस फील करती है। सोफी यहाँ पे जानबूझ के पिंसी को एक बार में जाने के लिए कहती है ताकि वो वहाँ पे ना पहुँच पाए और वो उसे जॉब से फायर कर सके।
रात के समय में बाहर में देखते हैं, जहाँ पे गार्ड पिंसी को अंदर एंट्री नहीं देते हैं। ये कहकर कि ये वीआईपी लोगों की एंट्री के लिए है, आपके पास कार्ड नहीं है। कुछ लड़कियाँ वहाँ पे आकर पिंसी का मज़ाक उड़ाती है, उसे अगली और पुअर कहती है, लेकिन तभी पिंसी यहाँ पे उन्हें अपना कार्ड दिखाती है तो सभी लोग हैरान रह जाते हैं और खुद मैनेजर उसे अंदर जाने के लिए कहता है। बट बाद में वो लड़कियाँ कहने लगती है मैनेजर से, शायद इस लड़की ने आपको कोई फेक कार्ड दिखा दिया है, क्योंकि ये तो एक नॉर्मल सी एम्प्लॉय है, इसके पास ये वीआईपी कार्ड कहाँ से आ सकता है। सोफी को देखते हैं, जिसके पास पिंसी पहुँच जाती है तो सोफी उसे देखकर हैरान होती है, लेकिन तभी वो मैनेजर आकर पिंसी पे चिल्लाना स्टार्ट कर देता है और गार्ड से उसे पकड़ने के लिए कहता है ताकि वो उसे पनिश कर सके। लेकिन तभी वहाँ पे मिस्टर येनचेंग आ जाते हैं, जो कि पिंसी की हेल्प करते हैं और गार्ड को वहाँ से भगा देते हैं। लेकिन यहाँ पे सोफी बहुत गुस्से में आ जाती है और पिंसी पर हाथ उठा देती है, ये कहकर कि तुम बॉस को फंसाने की कोशिश कर रही हो। तभी पिंसी के स्पेक्स गिर जाते हैं और सोफी उसे पहचान लेती है और कहती है, तुम जिंदा हो, अभी तक मरी नहीं हो। वो यहाँ पे उसके साथ कुछ ज़्यादा ही बदतमीजी करना स्टार्ट कर देती है। दोनों के बीच में फाइट होना शुरू हो जाता है, लेकिन येनचेंग वापस आ जाता है। तो यहाँ पे सोफी दिखावा करती है कि इसने मुझसे फाइट की है और मुझे घायल कर दिया है। असल में तो ये एक चीटर है जिसने पाँच साल पहले मरने का दिखावा किया था। पाँच साल पहले ये रैंडम पर्सन से प्रेग्नेंट हो गई थी, इसका कैरेक्टर खराब है। ये सारी बकवास वो करने लगती है येनचेंग के सामने ताकि येनचेंग भरोसा करे सोफी पर, बट वो सोफी को इग्नोर करता है और बात करने की कोशिश करता है पिंसी से, बट पिंसी तुरंत बेहोश हो जाती है, इसलिए वो उसे लेकर हॉस्पिटल जाने लगता है। तभी उसके बच्चों का फ़ोन आता है तो वो बच्चों को भी हॉस्पिटल बुला लेता है। यहाँ पे सोफी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है ये सब कुछ देखकर। हॉस्पिटल में बच्चे होते हैं जो कि अपने मॉम को लेकर चिंतित रहते हैं, तो येनचेंग उनसे कह देता है कि तुम्हारी मॉम को जल्दी होश आ जाएगा, तुम चिंता मत करो। यहाँ पे उसका बेटा कॉल करके पिंसी के फ्रेंड को भी बुला लेता है। येनचेंग से वो कहने लगता है कि आप मेरी मॉम को पसंद करते हैं, तो येनचेंग फिलहाल उसे कोई जवाब नहीं देता है, पर ऐसा लगता है कि शायद अब उसे पिंसी पसंद आने लगी है। लेकिन जब वो रूम में पिंसी को अपने फ्रेंड के करीब देखता है तो उसे बुरा लगता है। येनचेंग को लगता है कि शायद ये पर्सन पिंसी का बॉयफ्रेंड है, इसलिए वो उन्हें वहाँ पर अकेला छोड़ के चला जाता है। कुछ समय बाद उसे बॉक्सिंग करते हुए देखते हैं, वहाँ पर वैंग आ जाता है जो कि उसका फ्रेंड है। वो उससे कहता है कि तुम इतने गुस्से में क्यों हो। येनचेंग कहता है कि एक लड़की है जो मुझे अच्छी लगती है। उसकी ये बात सुन के वैंग उससे कहता है कि कहीं तुम्हें उससे प्यार तो नहीं हो गया है। येनचेंग कहता है कि ये तो नहीं पता, बट वो मुझे पसंद है, इतना मुझे समझ में आने लगा है। येनचेंग उससे कहता है कि मैं क्या करूँ, तो वैंग उसे अप्रोच करने के लिए कहता है, बट येनचेंग कहता है कि उसके बच्चे भी है। वैंग कहता है कि क्या तुम किसी मैरिड लड़की को पसंद कर रहे हो, ये तो बिल्कुल ठीक नहीं होगा। येनचेंग उससे कह देता है कि असल में वो मैरिड नहीं है, उसके बच्चे हैं लेकिन उनके फादर नहीं है। वैंग उनके फादर के बारे में पूछता है तो येनचेंग कहता है कि इस बारे में मुझे कुछ नहीं पता है, शायद उनके फादर है ही नहीं उनके साथ। उसका फ्रेंड कहने लगता है कि ऐसी लड़कियों से बच के रहना, ये लोग बहुत चालाक होती है। मैं तुम्हें बता दूं कि मुझे भी एक लड़की से बहुत प्यार था, लेकिन वो किसी और के बेबी को कैरी कर रही थी और मुझे चीट कर रही थी, इसलिए ऐसी लड़कियों से थोड़ा बच के रहना। वो ऐसी सलाह येनचेंग को दे देता है।
यानचेंग को ऑफ़िस में देखते हैं, जो कि परेशान होता है पिंसी के ऑफ़िस ना आने के कारण। तो वो गुस्से में उसे कॉल करता है और कहता है कि क्या अभी तक तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है जो तुमने ऑफ़िस वापस ज्वाइन नहीं किया है? पिंसी उसे कहती है कि मुझे तो सोफी मैडम ने दूसरे ब्रांच में शिफ्ट कर दिया है, इसलिए अब मैं आपकी असिस्टेंट नहीं रही हूँ। लेकिन ये बात सुनने के बाद यान चेंग को और गुस्सा आ जाता है और वो उसे तुरंत ऑफ़िस वापस आने के लिए कहता है, बट पिंसी वापस नहीं जाती है, बल्कि वो दूसरे लोगों के साथ बैठ के डिस्कस कर रही होती है कि इस कंपनी में काम कैसे होता है। यहाँ पे वो एक पर्सन से कुछ डिटेल्स मांगने लगती है उनके एक होटल ब्रांच के बारे में। असल में वो उसी होटल में सात साल पहले ठहरी थी, लेकिन वहाँ पर पहुँच जाता है यान चेंग, जो कि देखता है पिंसी को और कहता है, लगता है कि तुम यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही इंजॉय कर रही हो। पिंसी कहती है कि ये प्लेस काफ़ी अच्छा है, पर यान चेंग उससे कहता है कि तुम मेरी असिस्टेंट हो। ज़बरदस्ती उसे वहाँ से वो उठा लाता है। कार में बिठाने के बाद उससे कहने लगता है कि तुम्हें मेरे साथ काम करना होगा, क्या तुम ये बात भूल गई हो? तुम्हें पता है ना कि पंद्रह मिलियन का कर्जा तुम्हें अभी चुकाना है, इसलिए तुम्हें मुझे एक्स्ट्रा सर्विस भी देनी होगी। यहाँ पे उसे कहने लगती है पिंसी कि मैं आपके पैसे चुका दूँगी। यान चेंग कहता है कि अपने बॉयफ्रेंड से लेकर मुझे पैसे दोगी? पिंसी उससे कहती है कि वो मेरा फ्रेंड है, कोई बॉयफ्रेंड नहीं है। ये बात सुन के मिस्टर यान चैंग को अच्छा लगता है। वो उससे कहते हैं कि अच्छा होगा कि तुम पूरा एक महीना मुझे सर्विस दो, उसके बाद मैं तुम्हारा ये कर्जा माफ़ कर दूँगा। ऐसा कहकर वो उसके करीब आकर उसे किस करने वाले होते हैं, लेकिन तभी पिंसी के पास कॉल आ जाता है। कॉल पे उसे एक पर्सन उस होटल के बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन बताता है और साथ में आज रात एक पार्टी में जाने के लिए कहता है, ताकि उस पार्टी में जाकर पिंसी को उस पर्सन के बारे में कुछ पता चल सके। इसलिए पिंसी कहने लगती है यनचेंग से कि फ़िलहाल मैं आपके साथ कोई भी काम नहीं स्टार्ट कर सकती हूँ, मुझे कुछ समय दे, उसके बाद मैं आपके साथ वर्क भी कर लूँगी और आपका सारा कर्जा भी उतार दूँगी। लेकिन यनचेंग तो उसे गुस्से में कार से बाहर उतार कर चला जाता है। उसके बाद हमें पार्टी में दिखाया जाता है प्रिंसी को, जो कि वैसा ही ड्रेस पहन के जाती है जैसा कि उसने सात साल पहले पहना था। उसे लगता है कि शायद वो पर्सन भी उसे पहचान ले, लेकिन वहाँ पे तो एक कमीना पर्सन आ जाता है जो कि उसके साथ बदतमीजी करने की कोशिश करता है। प्रिंसी उसे दूर रहने के लिए कहती है। वो पर्सन ज़बरदस्ती अपने गार्ड्स को कहता है प्रिंसी को पकड़ने के लिए और कार में ले आता है। उसके साथ यहाँ पे मिसबिहेव करने लगता है, लेकिन तभी हमारा हीरो वहाँ पे एंट्री लेता है और धमाके से उन सभी को डरा के भगा देता है। वो यहाँ पे प्रिंसी को संभालने लगता है, पर प्रिंसी उसे भी गंदा पर्सन समझती है तो मारने लगती है और वहाँ से भागने की कोशिश करती है। पर मिस्टर यानचेंग उसे गले लगा लेते हैं और कहते हैं कि तुम्हें कुछ नहीं होगा, मैं हूँ तुम्हें बचाने के लिए। उसके बाद वो उसे अपने घर ले आते हैं, जहाँ पे सर्वेंट काफ़ी अच्छे से प्रिंसी का ध्यान रखती है। यानचेंग यहाँ पे पिंसी के फ़ोन को उठा लेता है। उसके बच्चे पूछते हैं कि मॉम कहाँ पर है, तो यानचेंग कहता है कि वो शावर ले रही है। तभी वहाँ पे पिंसी आ जाती है और कहती है कि तुमने मेरा फ़ोन क्यों उठाया। यानचेंग उससे कहता है कि तुम शावर ले रही थी इसलिए तुम्हारा फ़ोन उठा लिया। वो यहाँ पे उसे करीब से देखने लगता है। तो यानचेंग से कहती है पिंसी कि तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो, तुम्हारे ही कपड़े मुझे मिले हैं यहाँ पे पहनने के लिए, क्योंकि और कोई कपड़े नहीं थे। यानचेंग उससे कहने लगता है कि तुम फर्स्ट डे उस पार्टी में गई और वहाँ पे तुम्हारे साथ क्या हो सकता था, क्या तुमने इस बारे में कभी सोचा भी है? अगर मैं वहाँ पे टाइम से ना पहुँचता तो। पिंसी उसे कहती है कि तुम्हें कोई हीरो बनने की जरूरत नहीं थी, मैं उन्हें मारपीट के भगा सकती थी, तुम कुछ ज़्यादा ही रूड तरीके से मुझसे बात कर रहे हो। वो यहाँ पर उस पर थोड़ा गुस्सा करने लगती है। तो यांगचेंग तो उसे तुरंत ही बारबी डॉल की तरह अपनी बाहों में उठा लेता है। पिंसी यहाँ पे कहते हैं कि ये तुम क्या कर रहे हो, मुझे नीचे उतारो। बट यांगचेंग यहाँ पे उसे किस करने की कोशिश करता है। पिंसी कहती है तुम क्या कर रहे हो। यांगचेंग फिर उसे अपनी गोदी में बिठा लेता है और कहने लगता है कि तुम्हारी एज क्या है। पिंसी अपने आप को ट्वेंटी एज की बताती है। तो यनचंग कहता है कि तुम इतनी छोटी बच्ची भी नहीं हो कि तुम्हें पता नहीं है कि मैं क्या कर रहा हूँ। यनचंग यहाँ पे उससे कहता है कि तुम्हारा फिगर काफ़ी अच्छा है और ऐसा कहकर वो यहाँ पे उसे किस करने लगता है। लेकिन पिंसी बाद में कहते हैं कि प्लीज़ मास्टर मुझे इस तरीके से टीज मत कीजिए। यनचंग यहाँ पे उसके फोरहेड पे उसे किस करता है। यनचंग यहाँ पे उससे कहता है कि तुम्हारे फेस से नहीं लग रहा है कि तुम्हें ये सब कुछ पसंद नहीं आया है। तो पिंसी एकदम से उससे दूर हो जाती है। अपने बच्चों को कॉल करके वो कहते हैं कि बस मैं घर वापस आ ही रही हूँ। बट यनचंग कहता है कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, जाकर अपने कपड़े चेंज कर लो। जब वो जा रही होती है तो उससे मेड कहती है कि मैडम प्लीज़ आप यहाँ पे आते रहा करें, क्योंकि पहली बार हमारे मास्टर किसी लेडी को घर लेकर आए हैं। ये बात सुन के यहाँ पे पिंसी खुद थोड़ा शौक होती है। उसके बाद वो यनचंग के साथ जाने लगती है, पर दूर से उन्हें सोफी देख रही होती है। सोफी यहाँ पे अपने डैड से कहती है कि यन चेंग की लाइफ में एक लड़की आ गई है जो मेरे रास्ते का कांटा बन रही है। उसके डैड कहते हैं कि तुम्हें किसी भी कीमत पे यन चेंग से मैरिज करनी होगी, इससे ही हमें फायदा होगा, उस कांटे को उखाड़ के फेंक दो। तो यहाँ पर सोफी अपने डैड के इशारे को समझ जाती है। उसके बाद देखते हैं यन चेंग जब पिंसी को उसके घर पे ड्रॉप करता है तो दोनों बच्चे यन चेंग को देख के खुश होते हैं और उसे रात को वहीं पे रुकने की बात कहते हैं। लेकिन पिंसी कहते हैं कि नहीं, इन्हें अपने घर वापस जाना होगा। बट यन चेंग कहता है कि मुझे भूख लगी है, मैं डिनर करना चाहता हूँ। बच्चे कहते हैं कि मॉम बहुत अच्छा नूडल्स बनाती है। तो पिंसी यहाँ पे नूडल्स बनाने चली जाती है। यन चेंग पिंसी के दोनों बच्चों को अच्छे से सुला देता है और उसके बाद आकर पिंसी को हक करता है। पिंसी यहाँ पे उसे ऐसा करने से मना करती है और उसे नूडल्स खाने के लिए देती है। वो यहाँ पे उससे नूडल्स का टेस्ट पूछने लगती है तो यान चेंग कहता है अच्छे नहीं बने हैं। पिंसी यहाँ पे उसे कहती है कि तुम्हें तो होटलों का खाना ही पसंद होगा, मेरे हाथों का खाना कहाँ पसंद आने वाला है। बट यान चेंग उसे वो नूडल्स टेस्ट कराता है, जिसके बाद पिंसी को पता चलता है कि उसने कुछ ज़्यादा ही नमक डाल दिया था नूडल्स में, इसलिए वो फिर यान चेंग से खाने के लिए मना करती है। पर तब तक यान चेंग सारे नूडल्स खा लेता है और कहता है कि मैं इन्हें वेस्ट कैसे कर सकता था, क्योंकि ये तुमने बनाए हैं। पिंसी वहाँ पर उसके लिए पानी लेने जाती है। जब वापस आती तो देखती है यान चेंग टेबल पे ही सो गया है। वो यहाँ पे यान चेंग के चेहरे को निहारने लगती है, उसके स्पेक्स हटा देती है और उसके फेस को टच करती है। लेकिन तभी यान चेंग की आंखें खुल जाती है और वो उससे कहता है क्या तुम मुझे लाइक करती हो? पिंसी सोचने लगती है कि मेरे दो बच्चे हैं तो मैं इसे कैसे लाइक कर सकती हूँ। लेकिन यान चेंग तो उसके करीब आकर उसे किस करने की सोच रहा होता है। लेकिन यहाँ पे तभी यान चेंग के पास एक इंपॉर्टेंट कॉल आता है, जिस वजह से वो पिंसी को फोरहेड पे किस करता है और वहाँ से घर आ जाता है। घर आने पर उसे एक पर्सन बताता है कि जिसने मैडम के साथ बदतमीजी की थी उसका चैप्टर हमने क्लोज कर दिया है। नेक्स्ट डे जब अपने ऑफिस जाती है पिंसी तो उसे एक पर्सन से पता चलता है कि जिस पर्सन ने कल रात उसके साथ बदतमीजी की थी उसकी कंपनी को बैंकरप्ट करवा दिया है उनके बॉस ने। ये जान के पिंसी काफ़ी खुश होती है, लेकिन वहाँ पे गुस्से में आ जाती है सोफी और कहने लगती है तुम्हारे चक्कर में बहुत कुछ कर रहा है यनचन आजकल, लेकिन शायद उसे अभी तुम्हारे पास्ट के बारे में नहीं पता है। वो उसे कॉर्नर में लेके आती है, उसका और वैंग का फोटो दिखाती है और कहने लगती है अगर ये फोटो यन चैंग ने देख लिया तो तुम जानती हो क्या होगा। तुम्हें मैं बता दूं कि यन चैंग और वैंग अच्छे खासे दोस्त है, वो कभी भी ये बर्दाश्त नहीं करेगा कि तुम उसकी पहले स्वीट हार्ट रह चुकी हो, वो तुम्हारा काम तमाम कर ही देगा। इसलिए मैं तुमसे कहती हूँ कि तुम यन चैंग से दूर रहना। यहाँ पर उन फोटोज को देखकर पिंसी थोड़ी परेशान हो जाती है। तभी यन चैन उसे कॉल करके घर बुलाता है, लेकिन उसके बाद उसके बच्चों का कॉल आता है जो कि उसे रात को बाहर चलने के लिए कहते हैं। इसलिए पिंसी डिसाइड करती है बच्चों के साथ बाहर जाने का। वो यहाँ पे दूरी मेंटेन करने लगती है यन चैन से, बट यान चैन उसे वहाँ पे भी कॉल करता है और घर बुलाता है। पिंसी कहती है कि मैं आपके पास कल आ पाऊंगी, आज मैं अपने बच्चों के साथ हूँ। जब वो अपने बच्चों को कार में लेकर जा रही होती है तो उसकी कार में आकर बैठ जाता है यान चैन। पिंसी उसे देखकर हैरान होती है, बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं। यान चैन फिर पिंसी को अपने घर ले आता है। मेड यहाँ पे उन दोनों बच्चों को देखकर खुश होती है और कहती है ये दोनों बिल्कुल यान चैन जैसे नजर आते हैं। बट पिंसी कहती है कि ये यान चैन के बच्चे नहीं हैं। मेड कहती है कि क्या फ़र्क पड़ता है, फिलहाल तो ये बॉस के साथ ही अच्छे लग रहे हैं। वो उन बच्चों को वहाँ से लेकर चली जाती है। यान चैन पिंसी को डिनर बनाने के लिए कहता है, पर उससे कहने लगता है कि मैं तुम्हारे बेटे का एडमिशन एक अच्छे स्कूल में करवा रहा हूँ। पिंसी उससे कहती है कि ये करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यान चैन कहता है कि तुम्हारा बेटा स्मार्ट है, अगर तुम्हारे साथ रहेगा तो वो इडियट बन जाएगा, इसलिए आज से मैं उसकी सारी जिम्मेदारी उठाने वाला हूँ। यान चैन की बात सुन के पिंसी को गुस्सा तो आता है, पर उसे उसकी बात सही लगती है, इसलिए वो उसे हाँ कह देती है। कुछ समय बाद वो सभी को डिनर के लिए बुलाती है। यान चैन कहता है कि बच्चों को भी बुला लो, मैं उनके साथ डिनर करूंगा। तो पिंसी वहाँ पे बच्चों को भी बुला लेती है। वो सभी लोग एक फैमिली की तरह अच्छे से डिनर कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे ये सब कुछ देखकर बहुत खुश होती है। वो यान चैन को कुछ कहने की कोशिश करती है, तभी एक गार्ड आकर वहाँ पे एक एनवलप देने लगता है यान चैन को, जिसे देखकर पिंसी डर जाती है कि शायद ये सब कुछ भेजा होगा सोफी ने। यान चैंग जैसे ही उसमें कुछ फोटोज़ को देखता है तो बहुत गुस्से में आ जाता है। पिंसी की तरफ देखने लगता है। पिंसी उसे कुछ कहने की कोशिश करती है, बट यान चैंग टेबल छोड़ के चला जाता है, जिससे कि बच्चे और पिंसी दोनों ही परेशान हो जाते हैं। यान चैंग को देखते हैं जिसका गार्ड उसे बताता है कि बॉस ये इन्फॉर्मेशन पूरी तरीके से सच है। असल में मैडम पिंसी किसी और की नहीं, आपके एनिमी की ही बेटी है। यहाँ पर यान चैंग उन फोटोज़ को गुस्से में देख रहा होता है और उसे समझ में नहीं आता है कि पिंसी आखिरकार उसके क्लोज क्यों आई है। फिर हम देखते हैं पिंसी को जो अपने बच्चों को लेकर घर जाती है। अब वो भी थोड़ी परेशान होती है, लेकिन वहाँ पे यान चैंग उसका पहले ही वेट कर रहा होता है। बच्चे उसे देखकर खुश हो जाते हैं। पिंसी भी उसे लेकर घर के अंदर आ जाती है। बच्चों को वो वॉशरूम में जाकर फ्रेश होने के लिए कहती है, लेकिन पिंसी को यान चैंग गुस्से में पकड़ लेता है और कहता है कि तुम किस इरादे से मेरे क्लोज आई हो, बताओ मुझे, क्या ये सब कुछ तुम्हारे फादर ने तुमसे करने के लिए कहा है? यान चैंग की बात सुन के पिंसी डर जाती है और कहती है कि मैं नहीं जानती हूँ तुम क्या कह रहे हो। पर यहाँ पे यान चैंग उसे गुस्से में फोर्सफुली किस भी करने लगता है। बच्चे ये सब कुछ देख लेते हैं तो पिंसी बच्चों को अंदर भेज देती है और उसके बाद यान चैंग से बात करती है। यान चैंग को वो कहती है कि तुम मेरे फादर के बारे में कैसे जानते हो, बट मुझे मेरे फादर ने नहीं भेजा है, तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है। यान चैंग यहाँ पे उसे अपने साथ एक ट्रिप पर चलने के लिए कहता है, बट पिंसी मना करती है और कहती है कि अब मैं दूसरे ब्रांच में काम करती हूँ। यान चैंग कहता है कि कोई फर्क नहीं पड़ता है, तुम्हें मेरा कहना मानना होगा। पिंसी कहती है कि मैं अपनी जॉब से रिजाइन दे दूंगी। ये बात सुन के तो यान चैंग बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और उसे सोफे पे पटक देता है और कहने लगता है तुम चाहे कहीं भी चली जाओ पर तुम्हें मेरे कंट्रोल में ही रहना होगा। वो यहाँ पे उसके करीब आने लगता है और कहता है कि तुम्हारी बॉडी मेरे टच करने से कितना रिएक्ट करती है ना, तुम ये झूठ नहीं कह सकती हो। पिंसी गुस्से में उसे घर से जाने के लिए कहती है तो यान चैंग चला जाता है, लेकिन पिंसी यहाँ पे खुद पे ही गुस्सा कर रही होती है। नेक्स्ट ऑफिस में दिखाया जाता है पिंसी को वर्क करते हुए उसके पास कॉल आता है और यहाँ पे यान चैंग की सर्वेंट उससे कहती है आपके बच्चों को मैं हैंडल कर लूँगी। बॉस ने कहा है कि आपको उनके साथ ट्रिप पे जाना है, इसलिए आप रेडी हो जाए। ये बात सुन के पिंसी परेशान हो जाती है। तभी उसका एक कलीग आकर कहता है कि कुछ गार्ड्स यहाँ पे तुम्हें ढूंढते हुए आ रहे हैं। तभी वहाँ पे कुछ गार्ड्स आ जाते हैं और वो पिंसी से अपने साथ चलने के लिए कहते हैं। पिंसी परेशान हो जाती है और गुस्से में कहती है, मैं येनचेंग से मिलना चाहती हूँ। पिंसी जैसे ही येनचेंग के पास पहुँचती है तो उस पर गुस्से में चिल्लाना स्टार्ट कर देती है कि मेरे बच्चे कहाँ हैं, मुझे उनसे मिलना है। येनचेंग उससे कहता है कि चुपचाप मेरे साथ ट्रिप पर चलो, उसके बाद ही तुम अपने बच्चों से मिल पाओगी। पर पिंसी कहती है कि तुम मुझे इस तरीके से कंट्रोल नहीं कर सकते हो। पर यांग चैंग तो गुस्से में उस पर भड़क पड़ता है और कहता है कि मेरा कहना मानोगी या फिर नहीं, अगर मेरा कहना नहीं मानोगी तो तुम अपने बच्चों से नहीं मिल पाओगी। पिंसी यहाँ पे डर के मारे फिर हाँ कह देती है और उसके साथ चली जाती है। लेकिन यहाँ पे यान चैंग अपने लोगों के साथ कुछ मीटिंग कर रहा होता है। पिंसी वहाँ पे चिल्लाते हुए आती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बैग से मेरा फ़ोन चुराने की। सभी लोग उसकी तरफ बंदूक तान देते हैं, वो लोग उसे डराने लगते हैं। यानचेंग सबको शांत रहने के लिए कहता है और उसके बाद पिंसी पर गुस्सा करता है कि तुम चाहती क्या हो। वो यहाँ पे उससे गुस्से में कहता है कि क्या तुम मरना चाहती हो, मेरे लिए ये काम बहुत आसान है, मैं तुम्हें बता दूँ, एक चींटी की तरह तुम्हें मसल के रख दूंगा। मुझे वो औरतें बिल्कुल पसंद नहीं है जो मेरा कहना नहीं मानती है। यहाँ पे पिंसी डर जाती है और कहती है कि ऐसी बात नहीं है, बस मुझे अपने बच्चों से बात करनी थी। यानचेंग उससे कहता है कि आज रात तुम्हें मेरे साथ पार्टी में जाना है, जाकर चुपचाप रेडी हो जाओ। पिंसी यहाँ पे कपड़ों को देख रही होती है लेकिन उसे बच्चों की चिंता होती है। एक गार्ड आकर उसे फोन देता है और कहता है कि सिर्फ आप पाँच मिनट अपने बच्चों से बात कर सकती है। पिंसी यहाँ पे पाँच मिनट अपने बच्चों का हालचाल पूछ लेती है और उसके बाद वो रेडी होकर येनचेंग के सामने पहुंच जाती है। येनचेंग कहता है कि शायद पार्टी में सभी लोग तुम्हें घूरते रहेंगे, पर खबरदार जो तुमने किसी और की तरफ मुड़ के देखा। वो यहाँ पे उसे अपने करीब कर लेता है और उसके बाद पार्टी में लेकर पहुंच जाता है। असल में पार्टी के बाद तो यहाँ पे दो गैंगों के बीच फाइट होती है। दूसरे गैंग के लोग यहाँ पे येनचेंग को मारना चाहते हैं और पिंसी अचानक से बेहोश हो जाती है। तो येनचेंग कहता है कि तुम लोगों ने पार्टी में मुझे पॉइजन देने की कोशिश की थी, पर ऐसा तुम लोग कुछ नहीं कर पाए। वो यहाँ पे उन लोगों को ही मारने के लिए तैयार हो जाता है। सभी लोग उनके ऊपर बंदूक तान लेते हैं, लेकिन वो गुंडा एकदम से पिंसी को अपनी तरफ कर लेता है और कहता है कि मैं तुम्हारी लेडी को मार दूंगा। यांचंग उससे कहता है कि तुम इसे नहीं मार पाओगे, अगर तुमने इसे मारा तो तुम्हारे बॉस इसे मार देंगे क्योंकि ये उनके दोस्त की बेटी है। ये बात सुन के वो पर्सन हैरान हो जाता है। येनचेंग यहाँ पे सारे मैटर को सॉर्ट आउट कर देता है और पिंसी को घर ले आता है। पिंसी की जब आंखें खुलती है तो वो तो डरी सहमी रहती है, कहती है कि आखिरकार पार्टी में क्या हुआ था, मैं अचानक से बेहोश कैसे हो गई। येनचेंग कहता है ये बातें छोड़ो। अब वो एकदम से उसे किस कर लेता है और कहता है कि तुम सोते हुए काफी क्यूट लगती हो। पिंसी यहाँ पे उससे कहती है कि तुम मुझसे दूर रहो, अब तुम्हारा काम हो गया है ना, तो मैं अपने बच्चों से मिलना चाहती हूँ, इसलिए वो लोग वापस आ जाते हैं। पिंसी अपने बच्चों को देखकर काफी खुश होती है और उन्हें येनचेंग के घर से ले जाने लगती है, बट येनचेंग उसे रोकता है, कहता है कि अगर तुम अपने फादर से सारे रिश्ते तोड़ दोगी तो तुम मेरे साथ रह सकती हो। बट पिंसी उसकी बात मानने से मना कर देती है और घर से चले आती है। येनचेंग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। वो लोग रास्ते में बैठे रहते हैं क्योंकि काफ़ी लेट हो जाता है और वहाँ पे उन्हें कोई टैक्सी नहीं मिलती है। तो उसका बेटा कहता है, मॉम आप टेंशन मत लीजिए, मेरे पास एक होटल का कार्ड है जो कि मुझे यांगचेंग डैडी ने दिया था, तो क्यों ना हम उनके होटल में ही चले। रिसेप्शन पर जब पिंसी को रूम नंबर पता चलता है होटल का तो वो हैरान रह जाती है और पूछती है कि आखिरकार ये रूम नंबर मिस्टर यांगचेंग का कब से है।
वो लेडी कहती है कि जब से हमने ये होटल बनाया है, ये रूम तो उनके पास ही है, वही उस रूम में जा सकते हैं। आपके पास ये कार्ड है, इसलिए मैं आपको उस रूम में भेज रही हूँ। पिंसी को यहाँ पे क्लियर हो जाता है कि सात साल पहले इस रूम में जो पर्सन उसके साथ था वो यन चेंग ही था, इसलिए वो अपने बच्चों को रूम में छोड़कर चली जाती है यंग चेंग के पास ताकि उसे सच बता सके कि उसी के वो दोनों बच्चे हैं। पर जब वो घर पहुँचती है तो देखती है सोफी को, जो कि यंग चेंग से कह रही होती है कि नेक्स्ट मंथ हम लोग मैरिज करने वाले हैं ना, तो यहाँ पे यंग चेंग भी उसे हाँ कह देता है। पिंसी को ये बात सुन के बहुत दुख होता है, इसलिए वो वापस आ जाती है, पर रास्ते में उसे कुछ लोग उठा लेते हैं। उसका किडनैप करवाया होता है मिस्टर एक्स ने, जो कि दूसरी गैंग का डॉन होता है। वो यहाँ पे उससे कहता है कि तुम्हें मुझसे मैरिज करनी होगी क्योंकि तुम्हारे डैड एक डॉन है, अगर हम दोनों साथ में मिल जाएंगे तो मैं सबसे बड़ा डॉन बन जाऊंगा और मैं येन चेंग को हराना चाहता हूँ। लेकिन पिंसी मना करती है तो वो उसे उसके बच्चों को लेकर धमकी देता है, कहता है या तो मैरिज करो या फिर तुम्हारे बच्चों को मार दूंगा। पिंसी ये बात सुन के काफ़ी डर जाती है। दूसरी तरफ येन चेंग को वैंग के साथ दिखाया जाता है। वैंग उससे पूछता है कि तुम सोफी से मैरिज क्यों कर रहे हो, तुम तो किसी और से प्यार करते हो ना। येन चेंग उससे कहता है कि वो लेडी मुझे छोड़ के जा रही है। वैंग कहने लगता है क्या तुम उसे भूल गए हो? येन चेंग उससे सवाल करता है क्या तुम अपनी उस लवर को भूल गए हो? यहाँ पे याद करने लगता है वैंग अपनी लवर के बारे में और कहता है बट वो मर चुकी है, लेकिन हाँ अभी भी मैं उससे ही प्यार करता हूँ। वो यहाँ पे येनचेंग से कहता है कि प्यार के मैटर से निकलना बहुत मुश्किल है, इसलिए तुम सोफी से मैरिज मत करो। लेकिन येनचेंग कह देता है कि मुझे कोई कंट्रोल नहीं कर सकता है। दूसरी तरफ मिस्टर एक्स को देखते हैं जो कि पिंसी से कहते हैं रेडी हो जाओ, तुम्हें आज मेरे साथ एक पार्टी में जाना है। वो दोनों पार्टी में पहुंच जाते हैं जहाँ पर सोफी के साथ येनचेंग भी आया हुआ होता है। उन्हें देखकर एकदम से हैरान हो जाती है पिंसी। तो मिस्टर एक्स उससे कहते हैं क्या तुम्हें येनचेंग से प्यार हो गया है? सोफी को देखकर कहती है पिंसी ऐसी बात नहीं है, मुझे उनसे प्यार नहीं है। यहाँ पर एक्स उसे बताता है कि वो तुम्हारे साथ सिर्फ खिलवाड़ कर रहा था क्योंकि वो तो सिर्फ तुम्हारे फादर के साथ बदला लेना चाहता है। ये बात जानकर पिंसी को बहुत बुरा लगता है। यांचंग जब पिंसी को उसके साथ देखता है तो उसे बहुत गुस्सा आता है, लेकिन सोफी कहती है कितनी अजीब बात है ना, इसे जल्दी से एक और नया पर्सन मिल गया है। वो जानबूझ के खड़ी हो जाती है पिंसी के सामने जाकर और उससे कहती है कि तुम्हारा इस पर्सन से क्या रिश्ता है। मिस्टर एक्स कह देते हैं कि ये मेरे फियांसे है और हम लोग जल्दी मैरिज करने वाले हैं। ये जानकर तो मिस्टर यांग चैंग का खून खोलने लगता है। यहाँ पे हाँ में जवाब दे देती है पिंसी भी, लेकिन जब पिंसी अकेले में होती है तो मिस्टर यान चैंग आकर उसे पकड़ लेते हैं और कहते हैं क्या तुम इतनी भूखी हो जो मुझे छोड़ के डायरेक्ट किसी और के पास पहुंच गई हो, कुछ समय वेट भी नहीं कर सकती। यहाँ पे यान चैंग को अपने से दूर करने लगती है पिंसी और कहती है कि आपको इससे क्या मतलब कि मैं किसके साथ हूँ या फिर किसके साथ नहीं। पिंसी को वेडिंग ड्रेस में दिखाया जाता है। ये सब कुछ वो मजबूरी में कर रही होती है क्योंकि मिस्टर एक्स ने कहा होता है अगर तुम वेडिंग नहीं करोगे मेरे साथ तो तुम्हारे बच्चों को मार दूंगा।
लेकिन वेडिंग स्टार्ट तो होती है, पर उसे पूरा नहीं होने देता है हमारा हीरो और वहाँ पर आ जाता है। कहता है कि ये वेडिंग नहीं हो सकती है। वो मिस्टर एक्स को मारता है और पिंसी से कहता है, मैंने बच्चों को बचा लिया है, इसलिए अब तुम्हें इससे मैरिज करने की ज़रूरत नहीं है। पिंसी ये बात सुन के खुश हो जाती है, पर एक्स कहता है कि तुम ऐसे ही किसी और की दुल्हन को नहीं चुरा सकते हो, ये मुझसे मैरिज करना चाहती है। सभी के सामने कह देता है मिस्टर यांग चैंग की ये मुझसे मैरिज करेगी। वो पिंसी से जवाब माँगता है। पिंसी तो खुश होकर हाँ कहने वाली होती है, बट मिस्टर यांगचेंग को लगता है कि वो सबके सामने मना कर देगी, इसलिए वो उसे गुस्से में अपने करीब करते हैं और कहते हैं, बच्चे मेरे पास है, अगर सेफ देखना चाहती हो तो हाँ ही कहना। पिंसी को ये बात बुरी लगती है। मिस्टर यांगचेंग उसे उठाकर कार में ले आते हैं और उसकी ड्रेस को फाड़ने लगते हैं। पिंसी कहती है, ये आप क्या कर रहे हैं? मिस्टर यांचेंग कहते हैं कि अब तुम मेरी वाइफ होने वाली हो, तो मैं तुम्हें किसी और की ड्रेस में नहीं देख सकता हूँ, तुम्हें ये ड्रेस पहननी होगी मुझसे मैरिज करने के लिए। वो यहाँ पर उसे वो ड्रेस देते हैं और उसके फोरहेड पे किस कर देते हैं। फिर उठाकर घर ले आते हैं, जहाँ पर खड़े रहते हैं मिस्टर यांचेंग के फादर, जो कि उससे कहते हैं कि क्या सच में तुम ये कदम उठाने वाले हो? तुम्हें पता है ना कि ये हमारे राइवल की बेटी है, ये करके तुम अपनी इंसल्ट करवा रहे हो। पर यहाँ पे कह देता है उनसे यांचेंग कि नहीं, मैं इससे ही मैरिज करूँगा। तो यहाँ पर उसके फादर कहते हैं, अगर ऐसा है तो ठीक है, तुम्हें फिर इस चीज़ की रूल्स के हिसाब से पनिशमेंट दी जाएगी, क्योंकि तुम ये रूल तोड़ रहे हो। यहाँ पर उसे कुछ नाइफ से हट किया जाता है। ये देखकर चिल्लाने लगती है पिंसी और कहती है, प्लीज़ आप इसे छोड़ दे। लेकिन कुछ समय में ही यांचेंग बेहोश हो जाता है। उसके बाद डॉक्टर उसे ट्रीट करते हैं। जहाँ पर पिंसी होती है तो उसके फादर कहते हैं आकर कि क्या सच में तुम इससे मैरिज करना चाहती हो? तुम्हें मैं बता दूं कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स को तुम्हें हैंडल करना होगा। पिंसी यहाँ पे कह देती है कि हाँ, मैं इनसे मैरिज करना चाहूँगी क्योंकि मैं इन्हें बहुत प्यार करती हूँ और ये मेरे बच्चों के फादर भी है। यहाँ पर वो अपने दोनों बच्चों को बुला लेती है और बता देती है यांचेंग के फादर को कि ये दोनों इसी के बच्चे हैं। ये जान के यांचेंग के फादर कहते हैं, ठीक है, अगर तुम तैयार हो तो मैं भी तैयार हूँ। यहाँ पे बच्चे भी बहुत खुश होते हैं। उसके बाद वो दोनों थोड़ा रीति रिवाज से एक दूसरे को ड्रिंक पिलाते हैं और ऑफिशियली हस्बैंड और वाइफ बन जाते हैं। यांचेंग तो बिल्कुल देर नहीं लगाता है और वो उठाकर रूम में ले आता है पिंसी को। पिंसी कहते हैं कि तुम्हें चोट लगी है, अपना ध्यान रखना चाहिए। बट यांचेंग को कहाँ परवाह थी, वो तो एकदम से शेर की तरह झपट्टा मारने लगता है अपने शिकार पर और उसके साथ रोमांस करता है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब पिंसी की आंखें खुलती है तो उसके सामने काफ़ी सारे सर्वेंट होते हैं उसका ध्यान रखने के लिए। पिंसी यहाँ पे बहुत खुश होती है। यांचेंग पहले ही ऑफिस जा चुका होता है। पिंसी अपने ऑफिस के लिए निकलती है तो गार्ड्स उसे नहीं जाने देते हैं, कहते कि बॉस का ऑर्डर है, आप घर से बाहर नहीं जा पाएंगी। पिंसी इरिटेट होकर यांचेंग के पास कॉल करती है और इस बारे में पूछती है। यांचेंग कहता है कि एक्स को अभी भी पूरी तरीके से पनिशमेंट नहीं मिली है, तुम्हारे लिए खतरा है, इसलिए मैं तुम्हें बाहर नहीं जाने दे सकता हूँ, प्लीज़ बेबी तुम घर पे ही रहो। पिंसी यहाँ पे इस बात से थोड़ा अपसेट नजर आती है पर उसकी बात मान लेती है। लेकिन कुछ समय बाद उसके पास मिस्टर एक्स का कॉल आता है और वो उससे कहता है, तुम्हारी मॉम मेरे पास है, अगर उन्हें जिंदा देखना चाहती हो तो मुझे कुछ इंपॉर्टेंट फाइल ला कर दो यांचेंग के पास से।
पिंसी परेशान रहती है। यांचंग जब घर आता है तो उसे अच्छे से ट्रीट करता है। पिंसी बाहर जाने की बात कहती है। यांचंग कहता है, ठीक है, चले जाना, अब तुम्हें नहीं रोकूंगा, पर तुम्हारे साथ गार्ड्स जाएंगे, अब तुम हैप्पी हो जाओ। रात के समय में जब वो दोनों सो रहे होते हैं तो पिंसी चोरी छुपे यांग के ऑफिस में पहुंच जाती है। वहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट फाइल वगैरह चुरा लेती है। अब वो नेक्स्ट डे अपने गार्ड्स को लेकर वहाँ से चली जाती है। उस बारे में जब पता चलता है यांचेंग को तो उसे एक गार्ड आकर एक वीडियो दिखाता है जिसमें सारी चीज़ें क्लियर हो जाती है यांचेंग के सामने कि पिंसी ने तो कुछ चुराया है। दूसरी तरफ देखते हैं पिंसी को, जो कि मिस्टर एक्स के पास पहुंच जाती है और कहती है कि मैं तुम्हें वो सारी चीज़ें दूंगी पर तुम मुझे मेरी मॉम दे दो। मिस्टर एक्स यहाँ पे उससे वो बॉक्स ले लेते हैं और उसकी मॉम उसे सौंप देते हैं। बॉक्स में कुछ चीज़ें होती है जिन्हें देखकर मिस्टर एक्स खुश होने लगते हैं। पर हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है कि पिंसी के बेटे ने उस बॉक्स को पहले ही ओपन कर लिया था। उसके अंदर जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो उसके फेक डॉक्यूमेंट्स बना के उस बॉक्स में डाल देता है। पिंसी जब अपनी मॉम को वहाँ से लेकर जाने लगती है तो एक्स रोक लेता है, कहता है कि तुम्हें जिंदा कैसे जाने दे सकता हूँ। वो लोग यहाँ पे उन्हें मारने की कोशिश करते हैं लेकिन हमारा हीरो टाइम पे आ जाता है, उनकी बैंड बजाता है, पर एक्स उनके हाथों से निकल ही जाता है। यहाँ पे पिंसी बात करने की कोशिश करती है मिस्टर यांचेंग से, बट यांचेंग गुस्से में उसे घर लेकर आता है और उससे कहता है कि तुम मुझसे झूठ बोलकर वहाँ पे क्यों गई थी। सोचने लगती है पिंसी कि इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स तो एक्स के पास पहुँचे ही नहीं है तो मैं इन्हें सच क्यों बताऊं, वरना ये मुझ पर नाराज़ हो जाएंगे। इसलिए वो झूठ कह देती है कि मुझे तो रास्ते से उठवा लिया था एक्स ने, मैं उसके पास नहीं गई थी। यहाँ पे यांचेंग कहता है कि अगर तुम मुझसे झूठ बोल रही हो तो मैं एक और मौका देता हूँ, सच बता दो। बट पिंसी यही बात बार बार रिपीट करती है। तो यहाँ पे यांचेंग उसे वो वीडियो दिखाता है और कहता है फिर ये सब कुछ क्या है, मैं तुम्हें बता दूँ झूठ बोलने वाले लोगों से मुझे खास तौर पे नफरत है, तो तुम मुझसे झूठ क्यों बोल रही हो। पिंसी उसे गले लगाकर सॉरी कहती है और सारी बात बताने की कोशिश करती है, पर यांचेंग उसे झटके में अपने आप से दूर कर देते हैं और कहते हैं मुझे अपना फेस मत दिखाना। कई हफ्ते बीत जाते हैं, मिस्टर यांचेंग पिंसी से मिलते ही नहीं है, जिस वजह से पिंसी अपसेट रहती है। सर्वेंट भी यहाँ पे उन्हें दो चार बातें सुना देती है इस चीज़ को लेकर जो कि यांचेंग की केयर टेकर थी। यहाँ पे कार में देखते हैं मिस्टर यांचेंग को, जो कि अपने गार्ड से पूछते हैं क्या एक्स को पकड़ लिया है। वो लोग कहते हैं नहीं, एक्स को अभी तक नहीं पकड़ा गया है, बट हमारे लोग उसके पीछे लगे हुए हैं और हमें पता चला है कि सोफी मैडम भी उसके साथ मिली हुई है, इसलिए इस बार हम उन दोनों को साथ में पकड़ने की साजिश कर रहे हैं। बट बॉस आपको मैडम से बात करनी चाहिए वो, क्योंकि मैडम आजकल बहुत उदास रहती है, आप उन्हें सब कुछ सच क्यों नहीं बता देते हैं। पर यांचेंग कहता है अभी समय नहीं आया है। उसके बाद देखते हैं मिस्टर एक्स के पास मिलने के लिए सोफिया आती है और कहते हैं कि तुम एक काम भी अच्छे से नहीं कर पाए, मैंने कहा था ना कि उस लड़की को ख़त्म कर दो। बट मिस्टर एक्स तो गुस्से में उसी पे हाथ उठा देते हैं और कहते हैं कि ये मामला और ख़राब होता जा रहा है, मेरी जान भी खतरे में पड़ गई है। उन दोनों के आपस में ही फाइट हो रही होती है, तभी वहाँ पे पहुँच जाते हैं मिस्टर यांचेंग के लोग और उन दोनों को ही पकड़ लेते हैं।
घर पे दिखाया जाता है पिंसी को, जो कि अपनी मॉम को लेकर वहाँ से जा रही होती है, बट मिस्टर यानचेंग आ जाते हैं, उसे रोकते हैं, एक किस करते हैं। पिंसी कहते हैं कि क्या तुम मुझसे नाराज़ नहीं हो? यानचेंग कहता है कि मैं तो कभी भी तुमसे नाराज़ नहीं था, बस तुम्हें प्रोटेक्ट करने के लिए ही तुमसे नाराज़ होने का दिखावा कर रहा था। प्रिंसी को कुछ समझ भी नहीं आता है तो वो उसे उठाकर रूम में ही ले आता है। ये सब कुछ देखकर प्रिंसी की मॉम ही शर्माने लगती है, क्योंकि उन दोनों को तो शर्म आ नहीं रही होती है। यहाँ पे प्रिंसी कहने लगती है मिस्टर यानचैन से तो मतलब वो सब कुछ ड्रामा था। मिस्टर यानचैन कहते हैं हाँ तुम्हें प्रोटेक्ट करने के लिए। वो कहते हैं कि मैंने गलती की है तो तुम मुझे पनिश कर सकती हो, जो चाहो वो मेरे साथ कर सकती हो। प्रिंसी कहते हैं ठीक है, इस बार मैं आपको नहीं छोड़ूँगी। उसके बाद जो प्रिंसी उनके साथ करती है, इसके बाद मिस्टर यानचैन के होश उठ जाते हैं। वो उससे कहते हैं तुरंत मेरे हाथ खोलो। प्रिंसी कहती है ऐसे नहीं, पहले मुझे प्रॉमिस करो कि तुम मुझे अब ऑफिस ज्वाइन करने दोगे, मैं घर नहीं बैठना चाहती हूँ। मिस्टर यानचैन जिस कंडीशन में होते हैं उसमें वो मना नहीं कर पाते हैं। मिस्टर यानचैन उसे हाँ कह देते हैं। नेक्स्ट डे पिंसी ऑफिस में जाती है तो यहाँ पे वो उनसे मिलने उनके कैबिन में पहुँच जाती है, बट उसे वहाँ पर मिस्टर यानचैन तो नहीं मिलते हैं बल्कि वैंग मिल जाता है, जो पिंसी को देखकर खुश होता है और उसे गले लगा लेता है। कहता है कि मेरा दिल हमेशा कहता था कि तुम मर नहीं सकती हो, तो फिर तुम इतने साल से मुझसे दूर क्यों थी। वो यहाँ पे उससे माफ़ी माँगता है और अपनी लाइफ में वापस आने के लिए कहता है। पिंसी कहती कि मैं बहुत आगे बढ़ चुकी हूँ, हाँ जो भी कुछ हुआ था उन चीज़ों को मैंने भुला दिया है और आपको माफ़ भी कर दिया है, बट मैं आपकी लाइफ में वापस नहीं आ सकती हूँ। ऐसा कहकर वो वहाँ से चली जाती है। थोड़ी देर में अपने कैबिन में वापस आ जाता है यानचैंग, जहाँ पर वैंग उससे कहता है कि तुम्हारे रूम में एक लड़की आई थी, वो मेरी ही लवर है, मैं उसके बारे में जानना चाहता हूँ वो कहाँ रहती है। वैंग की ये बात सुन के तो यानचैंग के ही होश उठ जाते हैं और वो उससे कहता है जो लड़की थोड़ी देर पहले मेरे ऑफिस में आई थी, क्या वो तुम्हारी लवर है? ऐसा कैसे हो सकता है? अगर सच में वो तुम्हारी लवर थी भी तो वो अब तुम्हें वापस नहीं मिल सकती है। वैंग कहता है कि क्यों नहीं मिल सकती है, मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ। तो यहाँ पे यानचैंग कह देता है कि अब वो मेरी लेडी है, अब तुम्हारा उससे कोई रिश्ता नहीं रह सकता है। वैंग कहता है कि तुम मजाक मत करो। यानचैंग कहता है मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। उन दोनों के बीच में इस चीज़ को लेके फाइट भी हो जाती है। तभी वहाँ पे एक लेडी आती है कुछ डॉक्यूमेंट्स लेकर यानचैंग के लिए, जिनमें कि वैंग और पिंसी के फ़ोटो होते हैं। उन्हें देखकर उसे और गुस्सा आता है। यानचेंग यहाँ पे कॉल करता है और पिंसी को अपने ऑफिस में बुलाता है, बट उसे पता चलता है कि वो वापस जा चुकी है। ये सुनकर उसे लगता है कि पिंसी अभी भी लाइक करती है वैंग को, इसलिए वो ऑफिस में भी नहीं रह पाई। फिर हमें दिखाया जाता है पिंसी को, जो कि अपने फ्रेंड से मिलती है। यहाँ पे उसके फ्रेंड को पता चल जाता है कि पिंसी को अपने बच्चों के फादर मिल चुके हैं और वो कोई नहीं बल्कि यानचेंग है। लेकिन यहाँ पे उसे बता देती है पिंसी की आज मेरे ऑफिस में मुलाकात हुई थी वैंग से, और वैंग और यानचेंग दोनों अच्छे फ्रेंड है, पता नहीं क्या होगा। लेकिन उसका फ्रेंड कहता है टेंशन मत लो, कुछ भी बुरा नहीं होगा। जब सोती रहती है पिंसी तो उसके पास यानचेंग आता है। पिंसी की आंखें खुल जाती है। यानचेंग उससे तुरंत सवाल करता है कि तुम ऑफिस से अचानक क्यों आ गई थी और तुम्हारा वैंग के साथ क्या रिश्ता है। तो इस बार यहाँ पे उसे झूठ नहीं बोलती है पिंसी, बल्कि सच बता देती है अपने पास्ट के बारे में।
लेकिन यानचेंग को तो गुस्सा आता है और वो गुस्से में वहाँ से वापस आ जाता है। यानचेंग को देखते हैं जो हॉस्पिटल पहुँचता है और उसे पता चलता है कि पिंसी की बेटी बीमार है। वो उसका ट्रीटमेंट करने के लिए डॉक्टर को कहता है, लेकिन पिंसी को इस बारे में कुछ ना पता चले ऐसा भी इन्फॉर्म कर देता है। यहाँ पर पिंसी यानचेंग को ढूंढते हुए नेक्स्ट डे ऑफिस पहुँचती है, लेकिन उसे यानचेंग नहीं मिलता है, वैंग मिल जाता है जो कि उससे कहता है कि मुझे सब कुछ पता चल गया है। वो उसके साथ अपना कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कर लेता है और कहता है कि यानचेंग बहुत गुस्से वाला इंसान है, अगर वो तुम्हें कभी हर्ट करे तो तुम मेरे पास आ सकती हो, मैं हमेशा तुम्हारा साथ देने के लिए तैयार हूँ। लास्ट टाइम गलती हुई थी, अब लाइफ में कभी नहीं होगी। लेकिन उसे कह देती है पिंसी, अब मैं पास्ट में मुड़ के नहीं आने वाली हूँ, मेरे और यानचेंग के बीच सब कुछ ठीक है, तो तुम मुझसे दूर रहो। ऐसा कहकर वो वहाँ से चली जाती है। उसके बाद यानचेंग को दिखाया जाता है गुस्से में प्रैक्टिस करते हुए बॉक्सिंग की। वहाँ पे आ जाता है वैंग भी और कहता है कि मैं इस बार हार नहीं मानूंगा, एक बार गलती की है दोबारा नहीं करूँगा, मैं अपनी लाइफ में वापस ला के रहूँगा पिंसी को। यानचेंग उसे बता देता है कि अब वो मेरी लेडी है, तुम मुझसे दूर रहो। लेकिन वैंग उसकी बात नहीं सुनता है तो यांगचेंग को बहुत गुस्सा आता है। घर आने पे यांगचेंग सारा गुस्सा निकालने लगता है पिंसी पर और कहता है कि क्या तुम फिर से वैंग की लाइफ में वापस जाना चाहती हो? मैं ऐसा नहीं होने दूंगा, अब तुम मेरी हो। वो यहाँ पे उसके साथ जोर ज़बरदस्ती करने लगता है, जिससे कि पिंसी डर जाती है और कहती है कि मैं ऐसा कुछ नहीं कर रही हूँ। यांगचेंग यहाँ पे उसे गुस्से में वार्निंग देता है कि अच्छा होगा कि तुम मुझसे दूर रहो और मुझे छोड़ के जाने के बारे में सोचना भी मत, क्योंकि तुम्हारे बच्चे मेरे पास है। अभी तो वो सही सलामत है, पर अगर तुमने मुझे धोखा देने की कोशिश की तो मैं उन्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। यहाँ पर रोते हुए उससे कहने लगती है पिंसी कि वो सच में तुम्हारे ही बच्चे हैं, उनके साथ ऐसा वैसा कुछ मत करना। लेकिन यांगचेंग कहता है कि हाँ, मैं उन्हें बायोलॉजिकल फादर की तरह ट्रीट कर रहा हूँ, क्योंकि तुम मेरा कहना मानती हो, लेकिन नहीं मानोगी तो पता नहीं मैं क्या करूँगा। वो यहाँ पे उसे डरा धमका देता है, लेकिन बेचारी पिंसी तो रोती ही रहती है। यांगचेंग को देखते हैं जो कि काफ़ी गुस्से में होता है। सर्वेंट उससे कहते हैं कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था, मदर और बच्चों को अलग मत कीजिए। यहाँ पे यांगचेंग के पास हॉस्पिटल से कॉल आता है और उसे बताया जाता है कि बच्ची के लिए मदर और ब्रदर के जो सैंपल भेजे थे वो मैच नहीं हो रहे हैं, बस उसके फादर के सैंपल ही मैच हुए हैं, तो उसके फादर को आना होगा ट्रीटमेंट करवाने के लिए। एकदम से कहने लगता है यांगचेंग कि उस बच्ची का फादर कौन है मुझे बताओ। यहाँ पे यांगचेंग की बात सुन के डॉक्टर कहता है क्या आप इस सिचुएशन में मजाक कर रहे हैं, आप ही तो उसके फादर है। यांगचेंग कहता है कि मैं उसका अडॉप्टेड फादर हूँ, बायोलॉजिकल फादर नहीं हूँ। लेकिन डॉक्टर बताता है कि आप उसके बायोलॉजिकल फादर हैं, मैंने खुद टेस्ट किया है। ये बात सुन के यांगचेंग के होश उठते हैं, इसलिए वो पहुंच जाता है पिंसी के रूम में, जहाँ पे पिंसी सो रही होती है, लेकिन नींद में भी वो डरावने सपने देखती है और उसकी आंखें खुल जाती है। यांगचेंग को देखकर वो कहते हैं कि मुझे अपने बच्चों से मिलना है, प्लीज़ मुझे उनसे मिलवा दो। यांगचेंग उससे कहता है कि क्या तुम मुझसे कुछ छुपा रही हो, कुछ बताना चाहोगी मुझे, आखिरकार वो दोनों बच्चे मेरे कैसे हैं? तो पिंसी कहती है कि मैंने आपसे कहा तो था कि आप ही उनके बायोलॉजिकल फादर है। यांगचेंग उससे फिर कहने लगता है इसका मतलब ये है कि तुम अपने बच्चों के बायोलॉजिकल फादर को ढूंढने के लिए मेरे पास आई हो, ना कि मुझसे तुम प्यार करती हो। पिंसी उससे कहती है कि पहले मैंने ऐसा सोचा था, बट असल में मैं आप आपसे प्यार भी करती हूँ। मिस्टर यांचन उससे पूछते हैं कि आखिरकार ये सब कुछ कैसे हुआ था। पिंसी यहाँ पे बताती है कि सोफी ने मुझे जानबूझ के आपके रूम में भेज दिया था, इसलिए ये सब कुछ हुआ था। यहाँ पे ये सुन के मिस्टर येनचैन का दिल टूटने लगता है और वो उससे कहते हैं, अब मुझे समझ में आ रहा है कि आखिरकार वो लड़की बार बार उस समय मिस्टर वैंग का नाम क्यों ले रही थी, क्योंकि शायद तुम उस दिन मिस्टर वैंग के साथ रहना चाह रही थी। यहाँ पे हामी सिर हिला देती है पिंसी, लेकिन मिस्टर यानचैंग को ये बर्दाश्त नहीं होता है और वो उस पर गुस्सा करते हैं, कहते हैं कि मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, लेकिन उसे मार भी नहीं पाते हैं क्योंकि वो उसे बेहद प्यार करते हैं। लेकिन उन्हें ये बर्दाश्त नहीं होता है कि उस दिन वो उनकी बजाय वैंग के साथ रहना चाह रही थी। पिंसी कहते हैं कि मैं अपने बच्चों से मिलना चाहती हूँ। मिस्टर यानचेंग कहते हैं कि मैं काम से बाहर जा रहा हूँ, जब मैं वापस आऊँगा तो हम लोग इस बारे में डिस्कस करेंगे। असल में तो वो पिंसी की बेटी का इलाज करवाने के लिए ही हॉस्पिटल चले जाते हैं। पिंसी को देखते हैं जो कि अपनी मॉम के साथ अपने घर वापस आ जाती है, जहाँ पे वैंग उससे मिलता है। वैंग और वो सभी यहाँ पे साथ में टाइम स्पेंड करते हैं। इसी तरीके से एक महीना बीत जाता है और पिंसी को मौका मिलता है अपने बेटे से मिलने के लिए। वो उससे मिलने जाती है, वहाँ पर वैंग भी उसके साथ होता है, जो उसे कहता है बस मैं एक दोस्त के नाते तुमसे मिलने आया हूँ, अब तुम्हें फोर्स नहीं करूँगा। लेकिन एंड टाइम पे वहाँ पे मिस्टर वैंग चैन आ जाते हैं, जिन्हें लगता है कि उन दोनों के बीच में कुछ चल रहा है, इसलिए वो पिंसी पर गुस्सा करते हैं, लेकिन उसे ऐसा करने से रोकता है वैंग। इस चक्कर में दोनों के बीच में फाइट भी हो जाती है, लेकिन पिंसी वहाँ से अपने बेटे को लेकर आ जाती है। बाहर आने पर पिंसी का बेटा कहता है कि हमें डैड के पास वापस जाना चाहिए, वो हमसे बहुत प्यार करते हैं। बट पिंसी गुस्से में कह देती है कि एक महीना तक वो मुझसे दूर थे, शायद वो मुझसे नफरत ही करते हैं। तो यहाँ पे उसका बेटा बता देता है कि वो आपसे नफरत नहीं करते हैं, बल्कि वो मेरी सिस्टर को बचाने के लिए गए थे क्योंकि वो बीमार थी। सारी बातें यहाँ पे सामने आ जाती है पिंसी के, इसलिए वो फिर से घर वापस आती है मिस्टर येनचेंग से मिलने के लिए। सर्वेंट से पता चलता है कि वो तो बाहर में गए हैं। उसके पास एक लड़की फ्लर्ट करने के लिए आती है, बट वो उसे भगा देता है। तभी वहाँ पे पिंसी आ जाती है और उसे ड्रिंक करने से रोकती है, कहते हैं कि मुझे तुम्हारी परवाह है, ड्रिंक मत करो। यानचेंग कहता है कि तुम्हें सिर्फ इसलिए परवाह है क्योंकि मैं तुम्हारे बच्चों का फादर हूँ, वैसे तो तुम मुझे किसी भी लायक नहीं समझती हो, मुझसे नफरत ही करती हो। यहाँ पे पिंसी कहती है कि ये तुम्हारी गलतफहमी है, मैंने सिर्फ तुमसे प्यार किया है, कभी भी नफरत नहीं की है। यानचेंग यहाँ पे उससे कहता है कि शायद तुम ये सब कुछ बच्चों की वजह से कह रही हो, वरना तो तुम उस वैंग को ही चूज़ करोगी, क्योंकि मैं तुम्हें कहाँ इतना पसंद हूँ जितना तुम वैंग को प्यार करती आ रही हो बचपन से। तुम लोग तो बचपन के स्वीट हार्ट हो ना। यहाँ पे उसे कहती है पिंसी वो सारी बातें पुरानी हैं, अगर बच्चे और वैंग ना होता तब भी मैं तुम्हें ही चूज़ करती, क्योंकि जिस तरीके से मैं तुम्हारे लिए क्रेजी हूँ ऐसे मैं आज तक किसी के लिए नहीं हुई हूँ। वो यहाँ पे उससे अपने प्यार का पूरी तरीके से इजहार कर देती है और उसे बता देती है कि वैंग की बजाय उसने उसे ही चूज़ किया है। ये बात सुन के वो उसे किस कर लेता है और कहता है कि मैं भी तुमसे सच में बहुत प्यार करता हूँ। लेकिन उसे कहने लगती है पिंसी अभी ये मैटर पूरी तरीके से सेटल नहीं हुआ है। वो यहाँ पे उसके कान खींचने लगती है और उससे कहती है कि तुम मुझे इस तरीके से परेशान क्यों कर रहे थे और तुम्हारे और सोफी के बीच में क्या था, क्या सच में तुमने कभी उसे पसंद किया था और ऑफिस टाइम में तुमने मुझे अगली भी कहा था। वैंग चैंग कहता है कि तब तुमने कपड़े अच्छे नहीं पहने थे, इसलिए बस तुम्हें ऐसे ही अगली कह दिया था, वरना तो तुम मुझे पहली नज़र में ही पसंद आ गई थी। वो दोनों एक दूसरे के बीच की प्रॉब्लम्स को ख़त्म कर लेते हैं और उसके बाद हम देखते हैं पिंसी के डैड को, जिन्हें पता चलता है कि पिंसी ने यानचेंग से मैरिज कर ली है, इसलिए वो कहते हैं कि मुझे अपनी बेटी से मिलना है। कोई भी इस तरीके से मेरी बेटी को अपने कंट्रोल में नहीं रख सकता है। इस बारे में मैसेज कर दिया जाए यानचेंग के पास कि हम उससे मिलने आ रहे हैं। हॉस्पिटल में पिंसी अपनी बेटी से मिलने जाती है और कहती है कि क्या तुम ठीक हो? यहाँ पे वो कहती है, मॉम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ क्योंकि डैड ने मुझे बचा लिया है। तभी यहाँ पे पिंसी के पास कॉल आता है उसकी मॉम का। यानचेंग पूछता है कि तुम परेशान क्यों हो? पिंसी कहती है कि डैड को हमारे बारे में पता चल गया है और वो हमसे मिलना चाहते हैं। मॉम ने मुझे कॉल करके ये सब कुछ बताया है, अब पता नहीं क्या होगा। तो यानचेंग कहता है, कुछ नहीं होगा, हम उन्हें भी हैंडल कर ही लेंगे, अब मैं तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ूंगा। ऐसा कहकर वो उसे देखने लगता है और यहाँ पे पिंसी बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और इसी के साथ ये ड्रामा यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। गाइस प्लीज़ comment करके बताना कि आपको ये स्टोरी कैसी लगी। दोस्तों प्लीज़ comment करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।